95% से ज्यादा लाने हैं, दिमाग में मतलब कि सोच लिया है, तो अगर सोच लिया है तो अब करना भी है, क्योंकि जो सोच सकता है वो कर भी सकता है। अब मात्र बचे हैं बेटा जी आपके पास july से लेकर दिसंबर तक का टाइम। तो आप बोलोगे मैम हमने सोच लिया है, आपने बोला जो सोच सकता है वो कर भी सकता है, क्या मैम मात्र इन छह महीनों में कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। कब कर सकता है? जो पांच चीजें अभी बताऊंगी, अगर फॉलो कर ली तो कर सकता है। किसी भी बोर्ड से हो, किसी भी मीडियम से हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, राजस्थान, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, एमपी, यूपी, जो भी बोर्ड है, हर बच्चे पे ये चीज अप्लाई होती है, क्योंकि ये पढ़ने का तरीका बताया जा रहा है। गर्मियों की छुट्टियां खत्म, सब कुछ खत्म, सारी मौज मस्ती खत्म। आशा करती हूँ गर्मियों की छुट्टियों का अच्छे से इस्तेमाल किया होगा, नहीं किया कोई बात नहीं, अब कुछ नहीं कर सकते। पुरानी चीज पे रोने की जगह उससे सीखने की जरूरत है। अब july आ रहा है, july से दिसंबर तक एक चीज दिमाग में ठान ली है, वो पहली चीज क्या, 95% से ज्यादा लाना है। अब उसके लिए जो पहली चीज करनी है वो क्या करना है, सिलेबस कंप्लीट, और वो भी डिटेल में, विस्तार से। मैम विस्तार से सिलेबस कंप्लीट का मतलब, सिलेबस कंप्लीट का टारगेट जनवरी फरवरी लगाने से पहले दिसंबर लगाओ कि दिसंबर तक मुझे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। उसको जैसा भी तुम डिवाइड करना चाहो वैसे डिवाइड करो, क्योंकि तुम्हें पता है तुमने कितने चैप्टर कर लिए, तुम्हारे कितने चैप्टर्स बाकी हैं, कौन से सब्जेक्ट में ज्यादा समय देना है, कौन से में कम समय देना है, राइट? बिल्कुल सही। तो सबसे पहला टारगेट सिलेबस कंप्लीट करने का होना चाहिए। अब सिलेबस कंप्लीट करने का ये मतलब नहीं है कि सिलेबस आप एवं ही कंप्लीट करो। सिलेबस कंप्लीट कैसे करना है वो भी बता देती हूं। सबसे पहली चीज जिसे मुझे लगता है तुम्हें 100 बार, 100 टीचर्स ने दिन में 100 बार बताई हुई होगी, वो क्या है, एनसीईआरटी। अगर बाकी के रिसोर्सेज पर दिमाग ज्यादा जा रहा है, इस किताब से, उस किताब से, उस किताब से, उस किताब से पढ़ लेता हूं, सबसे पहली बात अपनी एनसीईआरटी पूरी करो। सबसे पहली चीज अपनी एनसीईआरटी पूरी करो, बाकी सब चीजें गई तिलंडी में। सबसे पहले एनसीईआरटी डिटेल में कंप्लीट, डिटेल में कंप्लीट मतलब कंप्लीटली आपने उसको रीड कर लिया है, कंप्लीटली उसके सारे क्वेश्चंस निकाल लिए हैं, वो होता है एनसीईआरटी कंप्लीट। हर सब्जेक्ट की बात कर रही हूं मैं। एक चैप्टर को 10 अलग किताब से पढ़ने की जगह, क्योंकि बोर्ड्स वाले आप सीधी बात जानते हैं कि एनसीईआरटी पर फोकस करते हैं। अगर आप किसी और बोर्ड से भी है तो इसके लिए भी बता रही हूं कि जो आपके बोर्ड में बुक लगी हुई है उस बुक को फॉलो करो। रेनबो लगी है, पेनोरमा लगी है, बिहार बोर्ड में अलग अलग किताबें होती है, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले आपका दिमाग आपकी मेन बुक पर होना चाहिए।
उसके बाद समय बचेगा, हम बाकी की चीजें भी करेंगे। ये हुई हमारी पहली चीज, एनसीईआरटी कंप्लीट करनी है हमें, डिटेल में करनी है। जुलाई से दिसंबर तक का अपना प्रॉपर अभी से एक पूरा का पूरा मैप बना लो कि मैम जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर, इतने सब्जेक्ट्स, इतने चैप्टर्स, इतने दिन, हर चीज टिप्स पर होनी चाहिए। समझ गए ये बात? बिल्कुल समझ गए। दूसरी और बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो तुम लोगों को करनी है वो क्या? वो ये कि डिपेंड नहीं करना। अब किस पर डिपेंड नहीं करना? तुम्हारे दोस्त पर, तुम्हारे रिश्तेदार पर, तुम्हारे बड़े भाई बहन पर, तुम्हारे सीनियर्स पर, या किसी और अन्य टीचर पर भी बोल रही हूं। किस चीज के लिए मैम? नोट्स के लिए। बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करना। मैम क्यों डिपेंड नहीं करना? कौन कब गद्दारी कर जाए पता नहीं है, इसीलिए बोल रही हूं अपने खुद के नोट्स बनाओ, साथ साथ पढ़ रहे हो, साथ साथ नोट्स बनाओ। नोट्स क्योंकि खुद के मरे ही स्वर्ग दिखेगा, खुद की मेहनत करोगे तभी सक्सेस मिलेगी, खुद के नोट्स बनाओगे तभी समझ में आएंगे और रिवीजन कर पाओगे। इसीलिए नोट्स ऐसे बनाना कि एक घंटे के चैप्टर को दस मिनट में रिवाइज कर पाओ उनके जरिए। क्यों ऐसे नोट्स बनाना? क्योंकि जो तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है वो है रिवीजन का ही, फ्रीक्वेंट रिवीजन। एक चैप्टर को आज पढ़ लिया, हफ्ते भर बाद उसको रिवाइज करा, किसके जरिए? नोट्स के जरिए। तो बहुत डिटेल में अलग-अलग रंग बिरंगे पेन से नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। नोट्स के लिए मैं पहले भी बता चुकी हूं, हर एक सब्जेक्ट के हर एक नोट कॉपी जो है, नोट्स की कॉपी जो है वो अलग होनी चाहिए। फिजिक्स अलग, केमिस्ट्री अलग, मैथ्स अलग, बायो अलग, इंग्लिश अलग, ग्रामर भी अलग। और क्लास के दौरान जो नोट्स बना रहे हो वो आपके एक्चुअल नोट्स से अलग होने चाहिए। क्लास के दौरान जल्दी जल्दी में रफ नोट्स बनते हैं, उनके भरोसे मत रहना, और एक ही कॉपी में सारी चीजें नहीं डालनी है, ठीक है। ये सब चीजें आपका टाइम बचाती हैं मेरे बच्चे। क्या बचाती है? टाइम बचाती है। और एग्जाम टाइम पे हाय हाय नहीं करोगे कि मेरे पास तो नोट्स नहीं है, मेरा तो बैकलॉग बहुत इकट्ठा हो गया है, मेरे पास तो समय भी नहीं है, अब मैं क्या करूं। उस हाय हाय से बचना है तो अभी July is the best time. छह महीने में सिलेबस आराम से कंप्लीट कर लोगे। बस वो एटीट्यूड त्यागना होगा कि कल कर लूंगा, आज नहीं हो पाया, आज मैं यहां चला गया था, आज मैं वहां चला गया था। चौथी और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज वो ये है, एक दिन दो सब्जेक्ट। जी हाँ मैम, एक दिन दो सब्जेक्ट, एक दिन में मात्र दो सब्जेक्ट ही उठाने हैं। अगर थोड़ा खाना खाते हो, डॉक्टर बोलता है अच्छा होता है आपकी सेहत के लिए। अगर ज्यादा खाना खाते हो, ओवर ईट करते हो, डॉक्टर बोलेगा तुम्हारा पेट खराब होएगा, सांस नहीं आएगी, हजम नहीं होएगा। वैसे ही अगर दो सब्जेक्ट उठाओगे एक दिन के अंदर, इजी रहेगा, जो पढ़ोगे समझ में आएगा, जितना समय दिया वो यूटिलाइज होगा। अगर एक ही दिन में सोच लिया आज तो चार सब्जेक्ट के चार टॉपिक करूंगा, इतने कम समय में इतना प्रेशर बना लिया कि सब कुछ कचरे में गया, कुछ भी पूरा नहीं हुआ। चार काम उठाए और एक भी पूरा ना किया से बेहतर है दो काम उठाए दोनों पूरे किए। यही चीज यहां भी करनी है, एक दिन दो सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट का चुनाव जो करोगे वो करोगे फेवरेट और बोरिंग सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। बोरिंग से मतलब है जो तुम्हें पसंद नहीं है, फेवरेट से मतलब है जो तुम्हें पसंद है। दिन की शुरुआत, दिन में पढ़ने की शुरुआत हमेशा उससे करो जो तुम्हारा पसंदीदा है, ताकि पढ़ने का मन बने, पढ़ने के लिए तुम्हारा कॉन्फिडेंस बढ़े और फिर तुम्हारे अंदर जोश जगे कि आहा मजा आ रहा है, मैं तो कुछ भी कर सकता हूं। फिर इस सब्जेक्ट पर आओ, इसे पढ़ने के लिए वो कॉन्फिडेंस आ जाएगा, वो अंदर एक एंथू आ जाएगा। आ गई बात समझ में? तो ये था आपको एक दिन में दो सब्जेक्ट। अब पर ये दो सब्जेक्ट के जो भी दो टॉपिक तुमने सोच लिया कि आज मुझे करने हैं, वो तुम एनसीईआरटी से मतलब अपनी किताब से पूरा करो, उसके बाद तुमने उसका लेक्चर कंप्लीटली देख लेना है, एनसीईआरटी के सारे सवाल उस टॉपिक के निकाल लेने हैं और प्रीवियस ईयर के पेपर के सवाल निकाल लेने हैं। हर टॉपिक को इस तरीके से पूरा करना है। तो एक टॉपिक की खाल उधेड़ देनी है। पहला स्टेप लेक्चर पूरा देख लिया, दूसरा स्टेप एनसीईआरटी पूरी कर ली, तीसरा स्टेप एनसीईआरटी के सवाल निकाल लिए और चौथा स्टेप जो होगा वो होगा पीवाईक्यू सैंपल पेपर। इसके बाद ही मानना कि टॉपिक पूरा हुआ है, वरना बिल्कुल मत मानना कि तुम्हारा टॉपिक पूरा हुआ है। अब क्या क्या चीजें बता दी हैं, एक दो तीन चार और आ गया आपका पांचवा। अब किस चीज के ऊपर आपको मतलब एक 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 ऐसी चीज बोल रही हूं जो आज से ही करनी शुरू कर दो, और वो है ना कहना। बेटा सब्जी ले आ, बेटा ये कर दे, बेटा यहां चला जा, बेटा मौसी बुला रही है सामान दे आ, भाड़ में गए सब। उसके घर शादी है, नहीं जाना मुझे, घूमने जाना है, नहीं जाना मुझे। छह महीने अगर कुछ करना है, वो बोला ना कि सोच लिया है तो कर भी सकते हो, करने का बस रास्ता तुम्हारा जो होना चाहिए उसमें सबसे पहला कदम ना कहना होना चाहिए। से नो।
मैं पढ़ रहा हूं, मुझे पढ़ना है, मुझे नहीं जाना, मुझे नहीं करना, मुझे केवल अभी ये छह महीने ये काम करने दो, क्योंकि ये ही समय है, यही वो क्लासेस हैं जहां तुम्हारा कॉन्सेप्ट स्ट्रांग हो रहा है। आगे का पूरा ये छह महीने तुम्हारे आगे के न जाने कितने साल डिसाइड करने वाले हैं, जितनी भी तुम्हारी उम्र होगी, कि वो जीवन कैसे बिताना है। अभी तुम्हें दादी नानी मौसी चाची के घर जाना है, वहां मजे मस्ती करने, अभी बाजार जाना है, अभी मूवी जाना है, अभी यहां जाना है, वहां जाना है, या अगले उन सालों में बढ़िया बड़ी गाड़ी में बैठ के मौज काटनी है, तुम्हारे ऊपर है, राइट। तो ये अगर सीख लोगे, जो बच्चे बोलते हैं ना समय नहीं है, वो समय इसीलिए नहीं होता। किस लिए नहीं होता? सारी चीजें इधर उधर के कामों में लगे रहते हो, खुद के तुम्हारे सौ काम होते हैं। एंटरटेनमेंट माना जरूरी है, पर इतना जरूरी नहीं है जितना तुम उस करते हो दिन में। दो रील देख के मैं पढ़ने बैठ जाऊंगा, सबसे बड़ी गलतफहमी। आज तक कोई ऐसा नहीं है जो दो रील देखकर पढ़ने बैठ गया हो। तुम निकाल दो अपने दिमाग से वो चीजें, ठीक है। वो तो रील बना बना के पैसा कमा रहे हैं, तुम्हारा खा रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीजें थी आज की क्लास में मैंने बताई, बहुत इंपॉर्टेंट है, अप्लाई कर लोगे तो पार हो जाएगी तुम्हारी नैया, और नहीं करोगे तो वही है, एग्जाम टाइम पे मैम हाय हाय करोगे, और उस हाय हाय से अगर बचना चाहते हो तो अभी से शुरू कर दो। अगर आज का ये वीडियो पसंद आया, मैं आशा करती हूं कि आप वीडियो को पसंद करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, जो बातें मैंने बताई हैं उनको फॉलो करेंगे। मेरे चैनल के ऊपर 12 बजे स्पोकन इंग्लिश की भी क्लास होती है, प्लस शाम को 5 बजे ग्रामर और लिटरेचर की भी क्लास होती है, वो भी लाइव होती है, साथ ही साथ रिकॉर्डेड सेशंस भी होते हैं, गाइडेंस सेशंस भी होते हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं, अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही है और आप लाइव क्लासेस भी लगाना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, एंड वीडियो पसंद आया तो यार please like, share and subscribe the channel. Bye bye, take care, all the best.